Hello students, current affair explain session में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बात करूंगा kalapani region dispute के बारे में। ये हम इसलिए पढ़ रहे हैं because recently this Friday हमारे होम मिनिस्टर Rajnath Singh ने 80 किलोमीटर लंबा एक रोड इनॉग्रेट करा जो कि kalapani territory से होके जाता है। ये रोड Dharchula, Uttarakhand में Dharchula और Lipulekh pass को कनेक्ट करता है, जो कि फर्दर माउंट कैलाश को जाने वाला मोटरेबल रूट बनेगा। इसके, इस इंसिडेंट के बाद Nepal की गवर्नमेंट ने इसको रेजिस्ट करा है और अपनी सिक्योरिटी को बीफ अप कर दिया है इंडियन बॉर्डर के अलोंग। वो इस टेरिटरी को अपनी टेरिटरी क्लेम करते हैं कि कालापानी हमारी टेरिटरी है, India हमारी सोवरेनिटी को हर्ट कर रहा है। तो इस सेशन में हम लोग डिटेल पढ़ेंगे कि India Nepal relations में kalapani territory की जो हिस्ट्री है उसका क्या क्या एस्पेक्ट रहे, ट्रीटी ऑफ सगौली हुई तो वो क्यों हुई थी, या अभी रिसेंट एग्रीमेंट्स क्या हुए हैं इसको रिजॉल्व करने के लिए, और भारत के लिए एक छोटी सी टेरिटरी इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है। इस सेशन का जो पीडीएफ रहेगा वो मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दूंगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो। और अगर आप घर बैठे तैयारी करना चाहते हो तो हमारे सारे कोर्सेज लाइव हैं, हमारे सारे टीचर्स लाइव पढ़ा रहे हैं। आप जस्ट हमारी मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड करिए और उन कोर्सेज को ज्वाइन करिए। लॉकडाउन में बहुत अच्छा समय आपको मिला है तैयारी करने के लिए, तो आप उसको यूटिलाइज करिए। ज़्यादा जानकारी के लिए आप स्क्रीन पे फ्लैश हो रहे नंबर पे भी कॉल कर सकते हैं। तो हम हमारा सेशन शुरू करते हैं। सबसे पहले लोकेशन देख लीजिए। लोकेशन इस Uttarakhand का extreme north east point is Kalapani territory, 300 square kilometre का रीजन है जो कि एक्चुअली डिस्प्यूटेड है Nepal के साथ। देखिए ये एक ट्राई जंक्शन पॉइंट है। This, this is Indian, Indian territory है, ये Nepal है और ये, ये है Tibet, which is actually under control of China. तो ये तीन कंट्रीज का ट्राई जंक्शनल पॉइंट है। Nepal की सरकार इस टेरिटरी का एक बड़ा हिस्सा क्लेम करता है कि ये हमारी सोवरेन पावर के अंडर आता है, बट India के पास है। तो विच एरिया कंटेन्स लिम्पी धुरा का एरिया है, कालापानी विलेज है और Lipulekh का रीजन है। एक्चुअली Nepal सरकार ये अपने मैप्स में शो करती है कि ये रीजन हमारा होना चाहिए और India इसके ऊपर कब्जा जमा के बैठा हुआ, और यही डिस्प्यूट है जो काफ़ी टाइम पुराना है। इसका हिस्ट्रिकल एस्पेक्ट अगर हम लोग देखें तो if you look at this, 1816 में एक ट्रीटी हुई थी, that is treaty of Sugauli. उस टाइम ये these regions were governed by Gorkha kingdom, Nepali regions की अगर मैं बात करूं, और Indian side British East India Company इसको रूल कर रही थी। एंग्लो नेपालीज वॉर हुए, एंग्लो गोरखा वॉर हुए, और war they were concluded after a treaty जो कि 1815 दिसंबर में पहले वो केम इनटू सीन और मार्च 1816 में उसको फाइनलाइज करा गया। इस ट्रीटी ने India, ब्रिटिश ईस्ट India और Nepal को, Nepal की बाउंड्री को डिमार्केट करा। डिमार्केट किस बेसिस पे करते हैं ये लोग? ये वही वही रीजन है, इसको हम लोग जूम इन कर रहे हैं। डिमार्केट करने के लिए उन्होंने रिवर महाकाली बोला कि रिवर महाकाली जो होगी वो India और Nepal का वेस्टर्न, Nepal का वेस्टर्न बॉर्डर डिसाइड करेगी, which is actually this border. अब देखिए दो लोकेशंस हैं यहाँ पे, ये जो है ये काला पानी विलेज है और ये है Lipulekh pass, और यहाँ पे कहीं लिम्पी दोहेरा का रीजन है। तो करंटली India से इस की जो महाकाली रिवर है जिसको आर्टिकल 5 ऑफ ट्रीटी ऑफ सगौली में लिखा गया है as an boundary of India and Nepal, वो यहाँ काला पानी विलेज से शुरू होती है। तो ये हम मानते हैं कि ये हमारी बाउंड्री है और यहाँ पे एक रिज है जो कि एक्चुअली हमारी बाउंड्री को डिसाइड करता है, या काला पानी रिवर नहीं है। But Nepal has its own claim कि ये जो रिवर है काला पानी रिवर, सॉरी महाकाली रिवर, ये Lipulekh से स्टार्ट होती है। अब मैं आपको बता दूं कि इनकी बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज है इस रिवर की, एक एक थ्रेड लाइक बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज यहाँ पे बनती हैं जो कि नॉर्मली Lipulekh या लिम्पी दोएरा के रीजन से स्टार्ट होती हैं। अब Nepal से इसकी इसकी जो पहली ट्रिब्यूटरी है वो हमारी बाउंड्री होने वाली है और एक्चुअल ये ही महाकाली रिवर है। India से इस नहीं, महाकाली रिवर तो यहाँ से शुरू होता है, ये बाउंड्री हमारी जो कि डिफाइन करी जाती है which is actually by a ridge जो वहाँ पे है। सो, दोनों ही कंट्रीज के पास कोई सब्सटेंशियल डीमार्केशन नहीं है, कोई लॉन्जिट्यूड लैटिट्यूड के बेसिस पे हमारी बाउंड्री डीमार्केटेड नहीं है और यही एक मेन कॉज ऑफ कंसर्न है। सो फर्दर 1879 के मैप्स भी हैं ब्रिटिश ईस्ट India के जो जो दिखाते हैं कि ये जो काला पानी territory है ये India का पार्ट था और India के पास 1830s तक के भी कुछ टैक्स रिकॉर्ड्स हैं जिनमें ये शो करा गया है कि काला पानी एरिया ब्रिटिश ईस्ट India का पार्ट हुआ करता था। तो वहाँ पे फर्दर भारत और Nepal ने इस डिस्प्यूट को रिजॉल्व करने के लिए टाइमली बहुत सारे एग्रीमेंट साइन करे हैं। बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स ऐसा सजेस्ट करते हैं कि 1962 में since Nepal was monarchy at that time, तो नेपाली किंग जो थे महेंद्रा, उन्होंने ये territory India को हैंड ओवर कर दी थी amid of India China war. कुछ डॉक्यूमेंट्स ऐसा सजेस्ट करते हैं, कुछ नहीं करते। 1981 में जॉइंट टेक्निकल बाउंड्री कमेटी बनाई गई कि भाई कोई फाइनल स्टेटमेंट आ सके इस बाउंड्री डिस्प्यूट पे। अगेन 2014 में अटल बिहारी वाजपेयी जी के टाइम भी 2000 ऑनवर्ड्स भी इस पे कुछ बायलैटरल टॉक्स हुए थे। 2014 में एक जॉइंट कमीशन मीटिंग बिठाई जाती है फॉरेन मिनिस्टर्स की कि सो that हम कुछ एरियल सर्वे करके बाउंड्री को दोबारा से रिवाइज करें या उसी को Nepal को मनाएं कि नहीं भाई यही बाउंड्री है आपकी। और 2016 में एमिनेंट पर्सन्स ग्रुप बनाया गया so that in bilateral issues, एक यूपी के साथ और और बायलैटरल इशू है बाउंड्री का, तो उनको ठीक करा जा सके।
बट अनफॉर्चुनेटली इन किसी भी बायलैटरल टॉक्स का कंक्लूजन ठीक से नहीं निकल पाया और ये डिस्प्यूट अभी और ज़्यादा इंटेंसिफाई हो गया जब India ने अपना नया मैप इशू करा। व्हेन वी वर, uh, हमने जम्मू एंड कश्मीर को, स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर को दो टेरिटरीज में रीऑर्गेनाइज कर दिया, union territories of, uh, Jammu and Kashmir and union territories of Ladakh में जब रीऑर्गेनाइज करके नया पॉलिटिकल मैप पब्लिश करा तो Nepal एलेज्ड कि भारत ने जो Lipulekh वैली का रीजन था उसको भी अपने मैप में इंक्लूड कर लिया, which is actually sovereign part of, uh, claimed sovereign part of Nepal. So ये ओवरऑल डिस्प्यूट है जिसको अभी तक रिजॉल्व नहीं किया गया, अभी रिसेंटली एक हॉट टॉपिक बना हुआ है। भारत, अब पॉइंट इज कि काला पानी एक छोटी सी टेरिटरी है, नॉर्मली 35 स्क्वायर किलोमीटर का रीजन भारत के लिए इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? तो देखिए, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि एक ट्राई जंक्शन मीटिंग पॉइंट है India, तिब्बत और Nepal बॉर्डर्स पे। तिब्बत जो कि एक्चुअली China है, और Lipulekh pass जो कि काला पानी का एक मेन अट्रैक्शन पॉइंट है, वो just because of its height हम लोग China की मूवमेंट्स पे जो भी वहाँ पे सर्वेलेंस करना है चाइनीज मूवमेंट्स का, उसको ईजिली कर सकते हैं। So point of the strategic importance, ये kalapani territory हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। एज वेल एज इस, इस, अ, पास को यूज़ करके, इसको मोटरेबल रोड से कनेक्ट करके हम लोग इस एरिया से इंटरनेशनल ट्रेड को, लैंड बेस्ड इंटरनेशनल ट्रेड को China के साथ इन्हांस कर सकते हैं अगर ये पर्टिकुलर पास हमारे पास होगा। थर्ड पॉइंट इज कि मानसरोवर यात्रा जो लोग करते हैं, तो मानसरोवर यात्रा के लिए अर्लियर Lipulekh pass के लिए सिर्फ, सिर्फ एक ट्रैकिंग रूट था, वो मोटरेबल रोड नहीं थी, ट्रैक करके लोग जाते थे Lipulekh pass तक, फिर Lipulekh pass को क्रॉस करके तिब्बत के रीजन में मोटरेबल रोड से कैलाश पहुंचा जाता था। इसका एक ऑल्टरनेट रूट हम लोग यूज करते थे, वो था कि सिक्किम में होते, सिक्किम में एक पास है नथुला पास, चुम्बी वैली में एंटर होके हम लोग लाशा जाके मानसरोवर को एक्सेस करते थे। अब सी यहाँ पे वो पर्टिकुलर Lipulekh pass है, यहाँ से जाना ईजियर है इंस्टेड ऑफ दिस। ये रूट हमें 3 वीक्स का टाइम लगेगा, इस रूट से हमें सिर्फ 1 वीक का टाइम लगेगा, हम लोग एक्सेस कर पाएंगे। अब मोटरेबल रोड आ गई है तो 80-90 किलोमीटर का जो ट्रैक है उसको चल के नहीं, वाया व्हीकल्स हम लोग कंप्लीट कर पाएंगे। तो ये भी एक एस्पेक्ट है, ट्रेड एक एस्पेक्ट है, स्ट्रेटेजिक लोकेशन एक एस्पेक्ट है। तो तीन, तीन, अ, आवश्यक चीज़ों की वजह से हमें ये पर्टिकुलर टेरिटरी चाहिए और नॉर्मली हम लोग, अ, इसी बात को डिफेंड करने में लगे हुए हैं। अब देखिए शारदा रिवर, जिसको हम एक्चुअली Nepal में महाकाली या काली रिवर या ट्रीटी ऑफ सगौली में महाकाली रिवर लिखा गया है, आज हम उसे शारदा रिवर, India में शारदा रिवर के नाम से जानते हैं। तो बेसिकली आप इसको थोड़ा देख लीजिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। देखिए ये, ये कालापानी विलेज से शुरू होती है और ये दो ट्रिब्यूटरीज से मिलके बनी हुई है। One is one is again Kalapani river और उसको लिपुगढ़ बोलते हैं। यही यही रिवर है जो Nepal एक्चुअली बाउंड्री मानता है India के साथ कि हम तो कहते हैं महाकाली रिवर जो काला पानी से शुरू होती है, नहीं, Nepal कहता है कि लिपुगढ़ जो है वो हमारी बाउंड्री होनी चाहिए जो लिम्पीधुरा से कहीं ना कहीं आता है। तो दो इसकी ट्रिब्यूटरी रिवर है, शारदा रिवर की या महाकाली काली रिवर की, that is Kunthi Yangti river और लिपुगढ़ और कालापानी रिवर। ये दोनों ज्वाइन करती हैं एक एक लोकेशन पे which is named as Gunji और और प्रेडोमिनेंटली हम उसको काला पानी कहते हैं। फर्दर ये रिवर घग्रा रिवर को यूपी में जाके घग्रा रिवर को ज्वाइन करता है जो कि गंगे की ट्रिब्यूटरी है। तो इनकी भी एक क्रोनोलॉजी बन जाएगी। One is Lipugarh and Kunthi river दोनों ज्वाइन करते हैं, it is become Mahakali, Kali और श्रद्धा रिवर और फर्दर वो घघरा रिवर को ज्वाइन करता है। अब the see last point है सॉल्यूशंस क्या होगा, इस डिस्प्यूट का सॉल्यूशन क्या होगा। देखिए as far as Nepal is concerned, since earlier Nepal एक मोनार्किकल किंगडम था तो वहां पे India और Nepal के रिलेशंस हमेशा कॉर्डियल रहे हैं। बट जैसे ही Nepal में थोड़ा कम्युनिस्ट बैक्ड गवर्नमेंट बनी है, कम्युनिस्ट पार्टी की गवर्नमेंट बनी है और भारत और Nepal के Nepal के कॉन्स्टिट्यूशन को लेके India की थोड़ी बहुत इंटरफेरेंस रही है, मधेसीज को लेके हमारा सपोर्ट रहा है और एक एक इकोनॉमिक ब्लॉकेड बना था 2015 में, तब से लेके आज तक भारत और Nepal के रिलेशंस ठीक नहीं चल रहे हैं। स्टिल Nepal भारत का एक ठीक ठाक बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर है और हमेशा इन, इन पास्ट India का एक इम्पॉर्टेंट रोल रहा है Nepal में स्टेबिलिटी और डेवलपमेंट को मेंटेन करने के लिए। Right now free movement permitted है हमारे बॉर्डर्स के अक्रॉस, तो Nepal जो है India के लिए सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी रेलेवेंट पॉइंट आज भी रखता है। तो सॉल्यूशन जो भी होगा वो बायलैटरल होना चाहिए, बायलैटरल टॉक्स करके बात करके इस इशू को रिजॉल्व करना है, उनको कन्विंस करना है फॉरेन मिनिस्ट्रीज के बात करने के बाद या कोई भी कमेटीज फॉर्म करने के बाद इस एस्केलेशन, एस्केलेशन तो चलो नहीं है, इस इस डिस्प्यूट को काम डाउन करके Nepal के साथ रिलेशंस ठीक करने के मुद्दे पे हमें आगे बढ़ना होगा। यही इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है, हम ज़्यादा बुली नहीं हो सकते हैं सिचुएशन पे। सो, आज के सेशन में इतना ही, अगले सेशन में दोबारा मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।